नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सूबे के स्वास्थ्य महकमे में बड़े पैमाने पर हुआ तबादला। राज्य के साढ़े तीन लाख शिक्षकों की बढ़ी हुई सैलरी सरकार ने की जारी। सड़क दुर्घटना से बचने के लिए Bihar Police को दी गई जरूरी सलाह। Bihar में 10 जनवरी से लगेगी कोरोना टीका की तीसरी डोज। Bihar में एक साथ जुड़ेंगे Rail, सड़क और जलमार्ग। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सूबे के स्वास्थ्य महकमे में बड़े पैमाने पर हुआ तबादला। Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच स्वास्थ्य महकमे में बड़े स्तर पर अधिकारियों की फेरबदल की गई है। इसके तहत स्वास्थ्य सेवा के अधीन काम कर रहे तेरह चिकित्सा अधिकारियों का तबादला विभिन्न जिलों में किया गया है। वहीं पांच नए सिविल सर्जन की पोस्टिंग राज्य के पांच जिलों में हुई है, जिसके तहत डॉक्टर वीर कुंवर सिंह को पूर्णिया का, डॉक्टर उषा किरण वर्मा को वैशाली का, डॉक्टर अमरेंद्र प्रसाद सिंह को गया का, डॉक्टर राकेश चंद्र सहाय वर्मा को मुजफ्फरपुर का और डॉक्टर महेश्वर प्रसाद गुप्ता को अररिया का नया सिविल सर्जन बनाया गया है। बताते चले कि इसको लेकर विभाग के तरफ से बीते दिन ही नोटिस जारी कर दिया गया था। राज्य के साढ़े तीन लाख शिक्षकों की बढ़ी हुई सैलरी सरकार ने की जारी। राज्य में कार्यरत करीब साढ़े तीन लाख शिक्षकों और पुस्तकालयाध्यक्षों के लिए बड़ी खुशखबरी है। इन्हें अब जल्द ही बढ़े हुए वेतनमान के लिए सैलरी मिल जाएगी। दरअसल Bihar सरकार ने समग्र शिक्षा अभियान के तहत पांच सौ छियासी करोड़ इकतालीस लाख उनचालीस हजार रुपए की स्वीकृति देते हुए इसे जारी करने का आदेश दिया है। इसके तहत तीन लाख बावन हजार शिक्षकों और पुस्तकालयाध्यक्षों को पंद्रह प्रतिशत बढ़े वेतनमान के साथ सैलरी ट्रांसफर की जाएगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज ने बताया है कि समग्र शिक्षा अभियान स्कीम के साथ केंद्रांश मद से मिली पहली किश्त के विरुद्ध राज्यांश की राशि जारी हुई है। इससे शिक्षकों को वेतन भुगतान के साथ साथ अन्य कई योजनाओं के क्रियान्वयन में भी जल्द काम होगा। आपको बता दें कि शिक्षकों की सैलरी देने के लिए राशि स्वीकृत होने के साथ ही ऑनलाइन के तहत शिक्षा व्यवस्था को प्राथमिकता देने का आदेश भी जारी किया गया है। सड़क दुर्घटना से बचने के लिए Bihar Police को दी गई जरूरी सलाह। Bihar में पुलिसकर्मियों के साथ होने वाले सड़क हादसों से निजात पाने के लिए जरूरी एडवाइजरी जारी की गई है, जिसके तहत Bihar Police विभाग ने आदेश जारी करके ड्यूटी के दौरान काम करने वाले पुलिसकर्मियों को जरूरी सुझाव दिए हैं, जिसका पालन करने की अपील की गई है। इसके तहत ड्यूटी के दौरान पुलिसकर्मियों को कुहासे से सतर्क रहने, वाहनों में fog light, multi colour patrolling light, radium tape indicator light, parking light और विंड स्क्रीन पर लोहे की जाली आदि लगाना सुनिश्चित करने को कहा गया है। आपको बता दें कि बीते दिनों ही पटना के बेऊर जेल इलाके में एक अनियंत्रित बड़े ट्रक ने पुलिस जीप को पीछे से टक्कर मार दी थी, जिस हादसे में तीन पुलिसकर्मियों की मौके पर ही जान चली गई थी। इसके बाद से ऑन ड्यूटी पुलिसकर्मियों की सुरक्षा का ख्याल रखा जा रहा है। Bihar में एक साथ जुड़ेंगे Rail, सड़क और जलमार्ग। Bihar में जल्द ही प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना के तहत मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी हब बनाने की तैयारी की जा रही है। इसके तहत सरकार Rail मार्ग, जल मार्ग और सड़क मार्ग को एक साथ जोड़ने का मास्टर प्लान तैयार करने वाली है। इसके लिए इन तीनों को एक स्थान पर ढूंढने के लिए एक जगह चुना जाएगा, जिसे विकसित किया जाएगा। बताते चले कि इसके लिए राजधानी पटना के महेंद्र घाट स्थित रेलवे ऑफिस में रीजनल कॉन्फ्रेंस बैठक आयोजित हुई, जिसमें Bihar समेत झारखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के प्रतिनिधियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हिस्सा लिया। इस दौरान मंत्री नितिन नवीन ने दीप प्रज्वलन कर महेंद्रू घाट स्थित रेलवे के कार्यालय में रीजनल कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन भी किया। अब जानेंगे Bihar के मौसम का ताजा हाल। Bihar में इन दिनों बारिश और सर्द गर्म की आंख मिचोली जारी है। राज्य में पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव बना हुआ है, तो वहीं दक्षिणी भाग यानी कि झारखंड से सटे क्षेत्र और पूर्व में बंगाल से सटे इलाके में एक प्रति चक्रवात का क्षेत्र बना हुआ है, जिसके कारण से अगले दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की बढ़ोतरी होने का पूर्वानुमान है। वहीं अगले 48 घंटे के दौरान सूबे के उत्तर पश्चिम भाग के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज में हल्की बारिश भी हो सकती है। इस दौरान मध्यम स्तर का कोहरा छाया रह सकता है। बीते चौबीस घंटे के हाल की बात करें तो मौसम विज्ञान केंद्र पटना के मुताबिक इस दौरान उत्तर पश्चिम और उत्तर मध्य Bihar में हल्की बारिश हुई। वहीं राज्य में औसत न्यूनतम तापमान ग्यारह से तेरह और अधिकतम तापमान बीस इक्कीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहा। मंत्री Professor Nalini Ranjan Singh ने दुनिया को कहा अलविदा। Bihar सरकार के पूर्व मंत्री Professor Nalini Ranjan Singh का लंबी बीमारी के बाद आज सुबह निधन हो गया। नलिनी रंजन सिंह लालू सरकार में उन्नीस सौ इक्यानवे से पंचानवे तक मंत्री रहे थे। बताते चले कि उनका राजनीतिक जीवन संघर्ष भरा रहा था। उन्नीस सौ अस्सी में पूरे Bihar में एसयूसीआई के वो एकमात्र विधायक कांटी से चुने गए थे, जिसके बाद उसी सीट से वो पंद्रह साल तक विधायक बने रहे। Professor नलिनी बाबू मुजफ्फरपुर के फेमस रामदयालु सिंह कॉलेज के मनोविज्ञान के प्राध्यापक के रूप में भी काम कर चुके हैं। वहीं उनके निधन से राजनीतिक गलियारे में शोक की लहर छा गई है। Bihar में एक साल में जब्त हुई 45 लाख लीटर से भी ज्यादा मात्रा में शराब। सूबे Bihar में पूर्ण शराबबंदी के पांच साल पूरा होने के बावजूद भी इसके माफियाओं को पुलिस प्रशासन किसी का खौफ नहीं है। यही कारण है कि लाखों लाख लीटर शराब की बरामदगी पुलिस ने बीते एक साल में की है। दरअसल खुद Bihar Police ने शराब बरामदगी का आंकड़ा पेश किया है, जिससे लगता है कि इसे बेचने और पीने वालों को पुलिस प्रशासन किसी का खौफ नहीं है। Bihar Police के आंकड़ों के अनुसार बीते साल में करीब पैंतालीस लाख लीटर शराब बरामद किए गए, जिसमें बत्तीस लाख लीटर के करीब विदेशी शराब है। वहीं इसको लेकर छियासठ हजार दो सौ अंठावन एफ I R दर्ज किए गए। शराब पीने या बेचने के आरोप में कुल बयासी हजार नौ सौ तीन यानी लगभग तिरासी हजार लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। वहीं चौदह हजार आठ सौ बारह वाहनों को भी जब्त कर लिया गया, जिसमें छह सौ इक्कीस ट्रक शामिल है। पुलिस इन वाहनों की नीलामी करेगी। Bihar Police ने लोगों से की खास अपील। Bihar में शराबबंदी कानून को सफल बनाने के लिए Bihar Police मुख्यालय की तरफ से आम लोगों के लिए एक अपील जारी की गई है। इस अपील के तहत पुलिस मुख्यालय की तरफ से आम लोगों से अपील की गई है कि वो शराब बनाने, बेचे जाने, तस्करी किए जाने या फिर शराब के उपयोग किए जाने से जुड़ी कोई भी सूचना को मद्य निषेध इकाई को जरूर सौंपे। इसके लिए टोल फ्री नंबर भी जारी कर दिया गया है, जिसके तहत लोग एक पांच पांच चार पांच या फिर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पांच छह दो छह आठ पर ऐसी कोई भी सूचना दे सकते हैं। आपको बता दें कि पुलिस ने यह स्पष्ट किया है कि सूचना देने वालों का नाम गोपनीय रखा जाएगा। Bihar Police मुख्यालय की तरफ से लोगों से अपील की गई है कि इस तरह से सूचना देकर Bihar को शराबबंदी और नशा मुक्त बनाने में आम लोग भी सहयोग करें।
Bihar में 10 जनवरी से लगेगी कोरोना टीका की तीसरी डोज। कोरोना के मामलों में बेतहाशा वृद्धि को देखते हुए अब लोगों को वैक्सीन की तीसरी डोज प्रिकॉशनरी डोज के रूप में लगेगी। इसके तहत सूबे में 10 जनवरी से कोरोना टीका के प्रिकॉशनरी डोज की शुरुआत हो जाएगी। इसके तहत सबसे पहले हेल्थ वर्कर्स, फ्रंटलाइन वर्कर और 60 प्लस के कॉमॉर्बिड लोगों को यह तीसरी डोज लगाई जाएगी। बताते चले कि ये डोज तीन कैटेगरी में दी जानी है। ये डोज उन्हीं लोगों को लगेगी जिसने दोनों डोज वैक्सीन का लगवा लिया है। इस दौरान कोविशील्ड वालों को कोविशील्ड की डोज दी जाएगी। साथ ही 60 प्लस वैसे लोग जिन्हें कॉमॉर्बिडिटी यानी कि एक साथ कई बीमारियां हैं, उन्हें यह तीसरी डोज जरूरी है। इसके लिए दोनों डोज के नौ महीने पूरे होने के बाद ही ये लोग तीसरी डोज ले सकते हैं। बताते चले कि दस जनवरी से शुरू होने वाले इस अभियान की तैयारी पूरी हो गई है। अब यूरोपीय और अमेरिकन देशों की तर्ज पर Bihar के शहरों की होगी मैपिंग। Bihar में अब जल्द ही यूरोपीय देशों और अमेरिका के तकनीक की तर्ज पर ही शहरों की मैपिंग की जाएगी। इसके तहत सूबे के नौ शहरों की मैपिंग जीआईएस तकनीक से करने की तैयारी हो रही है। बताते चले कि तकनीक में मैपिंग के लिए Bihar नगर विकास विभाग ने अररिया, फारबिसगंज, खगड़िया, लखीसराय, जमुई, भभुआ, शिवहर, सीतामढ़ी और मधुबनी के लिए एजेंसियों से प्रस्ताव मांगे हैं। बताते चले कि जीआईएस यानी कि जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम तकनीक से किसी खास एरिया की मैपिंग की जाती है और जमीन के आसपास के इलाके की पूरी जानकारी घर बैठे ही मिल जाती है। इस प्रस्ताव के मिलने के बाद लोगों को घर बैठे एक क्लिक पर जमीन से जुड़ी जानकारियां भी मिल जाएगी। सीएम नीतीश को अब शिवानंद तिवारी से मिला खुला ऑफर। Bihar की राजनीति में विपक्षी पार्टी राजद के द्वारा सीएम नीतीश को अपने खेमे में लाने की लगातार कोशिश जारी है। इसी कड़ी में राजद के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने भी सीएम को ऑफर दिया है। उन्होंने स्पष्ट कहा है कि तेजस्वी यादव ने खुलकर कहा है कि सदन के अंदर और सदन के मुख्यमंत्री Nitish kumar का साथ देने के लिए तैयार है, बावजूद इसके सीएम कोई फैसला नहीं ले पा रहे हैं। इतना ही नहीं, अपने बयानों में उन्होंने भाजपा के साथ सीएम नीतीश के संबंधों को लेकर आश्चर्य भी जताया और कहा कि Nitish kumar गांधी के सिद्धांतों को मानते हुए उनकी बातें करते हैं रहते हैं, लेकिन फिर भी वो गांधी की गालियां दिए जाने पर चुप कैसे रह जाते हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि कभी हमारे साथ काम करने वाले Nitish kumar आज गठबंधन के सहयोगी दलों को बर्दाश्त कर रहे हैं और भाजपा से अलग होने से डरते हैं। संजय जायसवाल के समाजवादी वाले बयान पर राजद ने किया पलटवार। जातिगत जनगणना पर राजद की तरफ से सीएम नीतीश को सपोर्ट देने की बात सामने आने के बाद भाजपा और राजद में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। इसी कड़ी में जहां बीते दिन Bihar प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष संजय जायसवाल ने राजद नेताओं को समाजवादी परजीवी कहकर सत्ता लोभी करार दिया, वहीं इसके बाद अब राजद ने भी रिएक्शन देते हुए समाजवादी वाले बयान पर उल्टा भाजपा को घेर लिया है। समाजवादी परजीवी वाले बयान पर राजद प्रदेश प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने पलटवार कर कहा कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Nitish kumar पर ही तंज कस रहे हैं, क्योंकि Nitish kumar भी अपने आप को समाजवादी कहते हैं। साथ ही आगे कहा है कि भाजपा को सत्ता जाने का डर सताने लगा है। भाजपा और आरएसएस परजीवी का ठगजीवी है। वहीं राजद प्रवक्ता ने एक बार फिर से खरमास के बाद बड़ी राजनीतिक उलटफेर का संकेत भी दिया है। Bihar के युवक को पीएम मोदी की आपत्तिजनक तस्वीर शेयर करना पड़ा महंगा। सोशल साइट पर आजकल एक ट्रेंड बन गया है जिसके तहत यूजर किसी का भी मजाक बनाने के उद्देश्य से उनकी आपत्तिजनक तस्वीर शेयर करते हैं।
और अपनी दुर्भावना को दर्शाते हैं। इस दौरान वो व्यक्ति की पद की गरिमा का भी ख्याल नहीं रखते। लेकिन आप भी ऐसा करते हैं तो संभल जाए, क्योंकि ऐसा करना Bihar के एक युवक को भारी पड़ गया है। मामला मधेपुरा जिले के चौसा थाना क्षेत्र से जुड़ा है, जहां एक युवक ने साल 2020 में अपने फेसबुक आईडी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और एक महिला कैबिनेट मंत्री की आपत्तिजनक तस्वीर पोस्ट कर दी थी, जिसके बाद पुलिस ने आईटी एक्ट के तहत मामला दर्ज कर दिया है। मामले की गंभीरता को देखते हुए इसे पटना हाईकोर्ट तक ले जाया गया, जहां काफी सुनवाई होने के बाद बीते चार जनवरी दो हज़ार बाईस को कोर्ट ने उक्त युवक सज्जाद रजी उर्फ सज्जाद आलम की अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी है। इसके साथ ही इस कांड में युवक की गिरफ्तारी होनी पक्की हो गई है। Bihar के दानापुर में आर्मी कैंटीन हुई बंद। कोरोना संक्रमण के बढ़ती रफ्तार ने Bihar में स्कूल, कॉलेज, कोचिंग समेत कई चीजों के परिचालन पर ब्रेक लगा दिया है और इसमें एक नाम अब दानापुर में स्थित सेना के सीएसडी कैंटीन का भी जुड़ गया है। बताते चले कि झारखंड और Bihar सब एरिया मुख्यालय के सैन्य आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक तीसरी लहर के मद्देनजर सेना ने सीएसडी कैंटीन को बंद कर दिया है। ये अब 21 जनवरी तक बंद रहने वाला है। इसे सेना के जवानों की सुरक्षा को लेकर बंद किया गया है। साथ ही वहां साफ सफाई को लेकर भी ध्यान दिया जा रहा है, जिसके तहत सैनिटाइजर छिड़काव के साथ ही साथ सैन्य क्षेत्रों की एंट्री पॉइंट पर स्क्रीनिंग की भी व्यवस्था कर दी गई है। दूसरे टेस्ट में खली कप्तान कोहली की कमी। भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका के बीच दूसरे टेस्ट मैच में मिली हार के बाद कप्तान विराट कोहली को लेकर कई सारे रिएक्शन आ रहे हैं। दूसरे टेस्ट में केएल राहुल की कप्तानी में टीम इंडिया में अपनी पारी खेली थी। इस मैच में भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीकी टीम से बड़े अंतर से हार गई। वहीं अब भारतीय टीम के पास आखिरी मैच जीतकर सीरीज को अपने नाम करने का मौका है। इसको लेकर एक बार फिर से कप्तान कोहली को इस मैच के लिए कप्तान बनाने की बात जोर पकड़ रही है। इसको लेकर टीम इंडिया के पूर्व ओपनर वसीम जाफर ने भी कहा है कि टीम इंडिया ने कप्तान विराट कोहली को दूसरे टेस्ट में मिस किया, वहीं यही वजह है कि यह अंतर पैदा हुआ। उन्होंने कहा कि कोहली के ना रहने के साथी खिलाड़ियों ने एनर्जी और जोश को महसूस नहीं किया, जिस कारण वो अपनी क्षमता के अनुसार खेल नहीं पाए। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राजीव कुमार, जितेंद्र ठाकुर, राजी अहमद, गुरु गोविंद कुमार, अनुज कुमार, शाहजहां खातून, दिवाकर सिंह, वैद्यनाथ ठाकुर, ललन केसरी, शंकर मुखिया, फहीम अहमद, पूजा प्रेम कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में जातिगत जनगणना मुद्दे पर भाजपा द्वारा समर्थन नहीं करना सही है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।